दोस्तों, क्या आप जानते हैं Proof Plane क्या होता है और इसे किस काम में यूज़ किया जाता है? आज हम इस video में Proof Plane के बारे में ही आपको बताने वाले हैं। तो उससे पहले आपको जानना होगा कि गोल्ड लीफ Electroscope क्या होता है। इसके लिए आपको मेरा पिछला जो video था जिसमें मैंने Electroscope को explain किया था और उसकी work function के बारे में पूरा डिटेल में बताया था, उसे आपको देखना होगा जाके। तो अभी आते हैं आज के टॉपिक में। तो दोस्तों, क्या होता है कि कभी-कभी एक बॉडी को डायरेक्टली Electroscope के डिस्क के करीब लाके उसका चार्ज टेस्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तब हमारे पास एक तरकीब ये बचता है कि हम उस बॉडी से कुछ थोड़े अमाउंट में ही चार्ज को Electroscope के नज़दीक लाके टेस्ट करें। इसके लिए ही Proof Plane का यूज़ किया जाता है। ये एक बहुत सिंपल मशीन होता है जिसमें दो पार्ट होता है। एक होता है एबोनाइट ग्लास या दूसरे किसी इंसुलेटेड ऑब्जेक्ट से बना हुआ हैंडल वाला पार्ट, और दूसरा होता है मेटालिक डिस्क वाला पार्ट। Proof Plane की इस हैंडल को हाथों से पकड़ के जब इसे चार्ज्ड ऑब्जेक्ट से टच किया जाता है तो उस ऑब्जेक्ट से कुछ चार्ज Proof Plane की मेटालिक डिस्क में कलेक्ट हो जाता है। इस मेटालिक डिस्क को अब Electroscope के डिस्क के करीब लाके उस बॉडी की चार्ज को टेस्ट किया जाता है। और ये चार्ज टेस्ट करने का जो प्रोसेस है ये मैंने पिछले video में ही explain कर दिया था, तो उसमें जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा। इस Proof Plane की मदद से एक कंडक्टर की सरफेस में चार्ज कैसा डिस्ट्रीब्यूटेड है, यानी कि कैसे फैला हुआ है, इसे भी हम पता कर सकते हैं। अब आपके लिए मेरा एक सवाल ये है कि बताइए, अगर Proof Plane में ये इंसुलेटेड हैंडल वाला पार्ट नहीं होता और मेटालिक पार्ट को ही हाथों से पकड़ के हम इस एक्सपेरिमेंट को करते, तो क्या ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होता? आपको क्या लगता है? तो आप इसका आंसर हमें comment section में ज़रूर लिख के बताइए।